तो एक्सिस बैंक का ज़ीरो बैलेंस अकाउंट जिसका नाम है अमेज सेविंग्स अकाउंट, ये अकाउंट आने के बाद बहुत ही पॉपुलर हो गया क्योंकि इसके अंदर आपको बहुत सारे बेनिफिट और बहुत सारे फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन वहीं इसके अंदर कुछ ऐसे नेगेटिव पॉइंट भी हैं जिनको देखने के बाद ये सवाल होता है कि क्या ये अकाउंट हमें ओपन करना चाहिए या नहीं। इसका जवाब प्रॉपर तरीके से आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। सारी चीज़ें मैं इसके बारे में बताने वाला हूं, तो चलो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब अकाउंट के बारे में सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने लिख के रखी हुई हैं और हाईलाइट की हुई हैं, देख के हम लोग समझेंगे स्क्रीन पे, बेहतर तरीके से समझ आएगा। देखो यहाँ पे मैंने Axis bank Amaze savings account की डिटेल्स लिखी हुई हैं। सबसे पहले वेलकम बेनिफिट आ जाता है कि भाई जब आप अपना अकाउंट ओपन करवाओगे तो वेलकम ऑफर में आपको क्या बेनिफिट मिलते हैं। देखो यहाँ पे आपको फाइव थाउजेंड ट्रिपल नाइन यानी ऑलमोस्ट छः हज़ार रुपये के बेनिफिट मिलते हैं, जिसमें कि आपको Amazon Prime, Swiggy, Book My Show इन सब के आपको बेनिफिट मिल जाते हैं। सबसे पहले देखो three month Amazon Prime membership मैंने हाईलाइट की हुई है, ये आपको मिलेगी, वर्थ लिखा है फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़। लेकिन देखो यहाँ पे जब आपको अकाउंट अपना ओपन करा लोगे डेबिट कार्ड से, आप फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर एक ट्रांजेक्शन कर लोगे। जितने भी वेलकम ऑफर है ना, आप जब अकाउंट ओपन करा लोगे डेबिट कार्ड मिल जाएगा, तो फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर आपको उससे कोई ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी, तब आपको ये वेलकम बेनिफिट्स मिलेंगे। एक तो ये थ्री मंथ का अमेजॉन प्राइम मेंबरशिप मिल जाएगी, टेन कॉम्प्लीमेंट्री मूवी टिकट आपको मिल जाएंगे वर्थ फोर थाउजेंड के फाइव मंथ के लिए। लेकिन इसके अंदर यहाँ पे एक टर्म एंड कंडीशन है, वो मैं आपको बता दूं। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन सारी चीज़ें मैं अच्छे से डिटेल में बताऊंगा। देखो यहाँ पे जो आपको ये फोर थाउजेंड का मूवी का कॉम्प्लीमेंट्री है ना, ये आपको ऐसा नहीं है कि दस टिकट मिल जाएंगी। इसमें होगा क्या कि बुक माई शो पे जब अगर आप मूवी बुक करते हो, मान लो आपका बिल जो है वो एक हज़ार रुपये का है, एक हज़ार रुपये की आप टिकट बुक कर रहे हो, तो उसमें आप मैक्सिमम फोर हंड्रेड रुपीज़ का एक बार में डिस्काउंट ले सकते हो और ऐसा एक महीने में आप दो बार कर सकते हो, यानी कि चार सौ चार सौ करके दो बार आठ सौ रुपये का महीने में डिस्काउंट ले सकते हो और पाँच महीने में आप पूरा फोर थाउजेंड तक का डिस्काउंट ले सकते हो। ऐसा नहीं होगा कि भाई आपको सीधा दस टिकट मिल जाएंगी और जाके आप मूवी देख लो। तो यहाँ पे थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसके अंदर देखो थ्री मंथ की स्विगी वन मेंबरशिप आपको मिल जाती है, स्विगी डाइन आउट वाउचर मिल जाता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, डिस्काउंट आपको मिल जाएगा आपको ऊबर राइड पे, लेकिन यहाँ पे वही आपको फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर डेबिट कार्ड से जो है वो ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी। तो ये सभी वेलकम बेनिफिट्स फिर आपको मिल जाएंगे। अब सेकंड नंबर पे मैंने अदर बेनिफिट लिखे हुए हैं। देखो इसमें माइलस्टोन बेनिफिट भी आपको एक मिलता है, जिसमें आपको टू थाउजेंड एज रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं एवरी मंथ। देखो अगर आप बीस हज़ार रुपये स्पेंड करोगे ऑनलाइन रिवॉर्ड, अब ये ऑनलाइन रिवॉर्ड इसके डेबिट कार्ड का नाम है, और यहाँ पे देखो ई रिवॉर्ड डेबिट कार्ड आपका जो वर्चुअल डेबिट कार्ड होता है, या फिर आप यूपीआई यूज़ करते हो एक्सिस पे की या मोबाइल बैंकिंग ऐप से, आप हर महीने में एक्सिस बैंक की यूपीआई से, एक्सिस बैंक की ऐप के थ्रू, या फिर आप उसके वर्चुअल डेबिट कार्ड से या फिजिकल डेबिट कार्ड से बीस हज़ार रुपये स्पेंड कर दोगे ना, तो दो हज़ार आपको ऐसे ये एज रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाएंगे। इन रिवॉर्ड पॉइंट का आप ऐप के अंदर देख लेना, कुछ वाउचर या जो भी पसंद आता है तो वो आप उससे फिर ले सकते हो। और देखो इसके अंदर complimentary physical and virtual debit card मिल जाता है, यानी कि आपको एटीएम कार्ड की कोई फीस नहीं होने वाली, no minimum balance required, zero balance account है, ये भी अच्छी चीज़ है।
आपका कोई चार्ज नहीं लगेगा डोमेस्टिक बैंकिंग ट्रांजैक्शन पे, जैसे कि आप एनईएफटी से किसी को बैलेंस ट्रांसफ़र करते हो या ऐसा कुछ करते हो तो आपको डोमेस्टिक इंडिया के अंदर कोई भी करोगे तो कोई चार्ज नहीं लगेगा। और देखो नो चार्जेस है ऑल बैंक एटीएम विड्रॉल पे, मतलब किसी भी आप बैंक का एटीएम यूज़ करके मनी विड्रॉ करते हो तो यहाँ पे कोई चार्ज नहीं लगेगा, एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। और इसमें आपको फ्री डेबिट कार्ड तो मिलता है, साथ ही साथ फ्री चेकबुक भी आपको मिलती है। एयर एक्सीडेंट कवर मिलता है एक करोड़ रुपए का, परचेज प्रोटेक्शन मिलता है आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का, और लॉस ऑफ बैगेज आपको यहाँ पे मिलता है यूएसडी फाइव हंड्रेड का, अप्रॉक्स फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ अगर हम इंडियन में देखें तो फोर्टी थाउजेंड बैठता है। तो ये सब चीज़ें और आपको इसके अंदर अदर बेनिफिट्स में मिल जाती हैं। अब थर्ड नंबर पे फीस और चार्जेस क्या है उसके बारे में बात करते हैं। देखो इनिशियल फंडिंग है यहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज़ की, ये मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा, इसके बारे में और मैं आगे बताऊंगा। मतलब कि जब आप अपना अकाउंट open करोगे तो वीडियो केवाईसी के बाद एंड में आपको मिनिमम पाँच हज़ार रुपये तो भाई डालने ही पड़ेंगे आपको अकाउंट में। अब ये थोड़ा ज़्यादा है, एक ज़ीरो बैलेंस के लिए पाँच हज़ार का डिपॉजिट ये थोड़ा ज़्यादा है, तो एक नेगेटिव पॉइंट मुझे इसके अंदर लगता है। अब यहाँ पे देखो एवरेज मंथली बैलेंस नीला क्योंकि ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है, डेबिट कार्ड की एनुअल ज्वाइनिंग कोई फीस है नहीं, ये अच्छी चीज़ है। लेकिन इसमें देखो अगर आप माई डिज़ाइन कार्ड आप अपने अकॉर्डिंग कोई कार्ड जो है वो डिज़ाइन कराते हो या फिर एंग्री बर्ड इमेज का कार्ड लेते हो तो फाइव हंड्रेड प्लस जीएसटी आपकी यहाँ पे जो इसकी फ़ीस है वो होने वाली है। वैसे मुझे नहीं लगता जब आपको फ्री में एक कार्ड मिलेगा तो आप क्यों एक एंग्री बर्ड की इमेज वाला कार्ड लोगे, तो लेकिन यहाँ पे चार्जेस तो हैं। अब इसमें प्लान चार्जेस हैं monthly two hundred rupees per month और सिक्स मंथ मिनिमम। ये इसका सबसे बड़ा नेगेटिव या डिसएडवांटेज कह सकते हो, जिसको देखने के बाद आपका पूरा डिसीजन बदल जाएगा इस अकाउंट को लेके। मुझे ये सबसे बेकार चीज़ इसके अंदर लगी कि भाई जब आप अपना अकाउंट open अगर ये कराते हो तो आप इस अकाउंट को यूज़ करने का आपको महीने का दो सौ रुपये देना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक ज़ीरो बैलेंस अकाउंट के लिए मंथली दो सौ रुपये देना, दो सौ रुपये अमाउंट ज़्यादा है, और चलो वो भी ठीक है कि दो सौ रुपये है, लेकिन जब आप अपना अकाउंट open करोगे जैसा कि यहाँ पे लिखा है सिक्स मंथ मिनिमम, तो यानी कि आपको सिक्स मंथ के बारह सौ रुपये पहले ही देने पड़ेंगे। अब दो सौ रुपये चलो दे के आपने अकाउंट भी open करा लिया, ठीक है, आपको एक दो महीने में लगा कि यार ये अकाउंट मुझे अच्छा नहीं लग रहा या कोई रीज़न है आप इसको नहीं यूज़ करना चाहते, दूसरा open करा लिया, लेकिन भाई आपने तो छः महीने की पहले से ही जो अकाउंट ओपनिंग के जो चार्जेस हैं या अकाउंट को जो यूज़ करने के चार्जेस हैं वो दे दिए हैं। तो यहाँ पे ये चार्जेस मुझे बिल्कुल सही नहीं लगे। यहाँ पे इसका सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट। और देखो साल के आपको ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ देने पड़ेंगे इस अकाउंट को यूज़ करने के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा है। इस चीज़ को देखने के बाद मेरा इस अकाउंट को लेके जो डिसीज़न है वो पूरा चेंज हो गया, वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। डेली एटीएम विड्रॉल लिमिट देखो यहाँ पे शॉपिंग की क्या है, पहले एटीएम विड्रॉल मतलब जाके आप एटीएम मशीन से पचास हज़ार रुपये तक निकाल सकते हो। पीओएस विड्रॉल मतलब शॉपिंग कहीं करते हो ऑनलाइन या मार्केट में जाके तो पाँच लाख रुपए तक की लिमिट है, पाँच लाख रुपए तक आप शॉपिंग कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो फोर्थ नंबर पे मैंने लिखा हुआ है number of branches and ATM. ये मैं अपने सभी बैंकिंग वीडियोस में बताता हूँ क्योंकि बैंक की जितने ब्रांचेस और एटीएम होंगे एक हमारे लिए वो उतना ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। क्योंकि अब इसके देखो यहाँ पे 5000 प्लस तो ब्रांचेज हैं, 16,000 प्लस एटीएम्स है पूरे इंडिया के अंदर। अब जैसे कि मैं बहुत सारे बैंकिंग की वीडियो बनाता हूँ तो 16,000 एटीएम काफ़ी सारे हैं। आप गूगल सर्च करोगे इजीली आपको अपनी लोकेशन पे मिल जाएगा। और वैसे भी इस वाले अकाउंट में तो आप किसी भी एटीएम से पैसे निकाल सकते हो, चार्ज नहीं लगेगा। यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे मोबाइल ऐप रेटिंग मैंने देखो यहाँ पे लिखी हुई है 4.8 स्टार रेटिंग है, 2 मिलियन प्लस रिव्यूज़ हैं, 50 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं। ये मैं गूगल प्ले स्टोर की बात कर रहा हूँ। 4.8 स्टार रेटिंग बहुत अच्छी रेटिंग है। मैं खुद एक्सिस बैंक का ऐप यूज़ करता हूँ, ऐप अच्छा है, कोई भी दिक्कत वहाँ पे नहीं है। अब सिक्स नंबर पे गुड और बैड मैंने लिखा हुआ है इस अकाउंट के अंदर क्या मुझे गुड और बैड चीज़ें मिली, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा अकाउंट open करना चाहिए या नहीं। देखो दो चीज़ें गुड हैं, दो बैड है। देखो एक तो कोई चार्ज नहीं लगेगा आपको किसी भी बैंक के एटीएम से मनी विड्रॉ करने पे, फ्री डेबिट कार्ड और चेकबुक है। दूसरा बेनिफिट ये है कि यहाँ पे कोई चार्ज नहीं लगेगा अगर आप डोमेस्टिक बैंकिंग ट्रांजेक्शन करते हो। अब बैड क्या लगा, देखो फर्स्ट तो ये है इनिशियल फंडिंग है पाँच हज़ार रुपये की। अकाउंट open करने के लिए आपको स्टार्टिंग में पाँच हज़ार रुपये डालने पड़ेंगे। अगर भाई किसी के पास पाँच हज़ार रुपये नहीं है तो वो फिर कैसे अकाउंट open करेगा। और वैसे भी एक ज़ीरो बैलेंस अकाउंट के लिए पाँच हज़ार रुपये अमाउंट थोड़ी ज़्यादा है। और सेकंड नेगेटिव पॉइंट जो है, देखो मुझे वो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज लगा इसका जो प्लान चार्जेस है मंथली दो सौ रुपये, छः महीने का एडवांस आपको देना पड़ेगा। अभी मैंने पहले ही अभी आपको बताया था कि अकाउंट यूज़ करने का दो सौ रुपये पर महीने का देना पड़ेगा और छः महीने का आपको बारह सौ रुपये पहले ही देना पड़ेगा। ये आपसे पाँच हज़ार की इनिशियल फंडिंग ले रहे हैं, बारह सौ रुपये आपके अकाउंट से काट लेंगे। यहाँ पे आपके सिक्स मंथ का जो एडवांस है वो अकाउंट यूज़ करने का वो आपके अकाउंट से कट जाएगा। और पूरे साल का ट्वेंटी टू हंड्रेड बाईस सौ रुपये अकाउंट सिर्फ यूज़ करने के, बहुत ज़्यादा अमाउंट है। इसको देखने के बाद मेरा पूरा डिसीजन चेंज हो गया। अब यहाँ पे देखो मेरा सजेशन ये रहेगा, ये वाला अकाउंट मत open करना। अगर मैं पूरे एक साल का देखूं बाईस सौ रुपये बैठता है, ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़। आप किसी भी गवर्नमेंट बैंक में अपना अकाउंट open करा लो, एसबीआई में, पीएनबी में, बैंक ऑफ बड़ौदा में, जहाँ पे भी आपको लगता है कि मुझे थोड़ी बेहतर सर्विस मिल जाएगी, किसी में भी open करा लो। वहाँ पे अगर मेंटेन भी करना होता है ना तो एक हज़ार या पंद्रह सौ से ज़्यादा यहाँ पे नहीं करना होता। लेकिन यहाँ पे आपको अकाउंट open करने का, यूज़ करने का ही आपको पूरे साल का ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि H D F C, I C I C I जैसे बैंक की और यहाँ पे एक्सिस बैंक की जो रूरल ब्रांचेज है ना, वहाँ पे भी आपको जो नॉर्मल वाला सेविंग्स अकाउंट है उसमें ढाई या तीन हज़ार रुपये ही मेंटेन करना होता है, लेकिन इस अकाउंट में आपको इतना अमाउंट जो है अकाउंट यूज़ करने का देना पड़ रहा है। इससे अच्छा है आप एक नॉर्मल सेविंग्स अकाउंट ओपन करवा लो, ढाई तीन हज़ार रुपये अगर आपको रूरल ब्रांच में मेंटेन भी करना पड़ जाए तो कम से कम वो पैसे तो आपके रहेंगे। यहाँ पे तो आपको पूरा ट्वेंटी टू हंड्रेड एक साल का देना पड़ेगा, नेक्स्ट ईयर से फिर आपको उतना ही देना पड़ेगा और सिक्स मंथ का ही पहले ही आपके अकाउंट से काट लेंगे। तो मेरी तरफ से इस अकाउंट के लिए कोई सजेशन नहीं है, ना ही ओपन कराओ तो बेहतर है। और काफ़ी सारे ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है, कोटक का है, एसबीआई का है, मैंने भी कई सारे वीडियो बनाए हुए हैं, तो ये वाला अकाउंट इतना बेहतर नहीं है। बाकी डिसीज़न आपका है। होपफुली आपको ये वीडियो में समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा। सारी चीज़ें मैंने सिंपल करके बताने की कोशिश करी है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए इजी तरीके से। और आप चाहो तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।